सरकारे बले ही ओनलाइन जानकारी या वीडियो कॉन्फरेंसिंग की सुविधा उपलब्द कराने के लिए शास की कारयलव में करोडों रुपया खर्श करती हूँ लेकिन धरातल पर इसकी इस्तिती को देख कर सिर्व और सिर्फ पैसे की बरबादी होना ही नजर आता है क्योंकि धरातल पर किसी तरह लाखो रुपय की मशीने उपयोग किये बिना कबाड में तबदील हो रही है इसका अंदाजा मुगावली ब्लॉग के महिला बाल विकास विभाग के कारयलाय को देख कर आसानी से लगाया जा सकता है जहां बिल्ली के बिल जमाना होने से तीन महा से करेक्शन कटा पड़ा है जिसके चलते लाखो रुपय लागत की मशीने कबाड में पड़ी है वही वीडियो कॉंफरेंसिंग की मशीने धूर खाती नजर आ रही है साथ ही साथ कंप्यूटर भी यहां से गायब होते नजर आ रहे है अन्य विभागों में भी इसी तरह की इस्तिती बनी हुए जहां लाखों की कीमत की मशीने धूर खा रहे है इस तरह मशीनों के कटे पड़े बिल्ली करेक्शन के बारे में जब महिला बाल विकास अदिकारी पुष्पा भगत जानना चाहा उन्होंने अपनी पीड़ा हमें सुनाई कई बाद जिला अदिकारी को पत्र खेज दिया गया है उसके बाद भी बिल जमा नहीं कराया कि बिली तो हमने भेजी हैं जिले में अब वहां से बजट नहीं थी इसलिए उन्होंने नहीं कराया तो जो भी काम होता है तो बाद के रहा देते हैं अच्छुनगर से ग्राउन रिपोर्ट और संजेन आमदेव की रिपोर्ट